नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम MS Excel का hlookup function सीखने वाले हैं। hlookup मतलब horizontal lookup, जो कि हमें एक बड़े डेटाबेस में से, बड़ी टेबल में से रो वाइज डेटा को सर्च करने की Service Provide करता है। हमने अपने प्रीवियस वीडियो में Vlookup function को समझा था। Vlookup function मतलब वर्टिकल लुकअप, जो कि हमें एक लार्ज डेटाबेस में से डेटा को कॉलम वाइज सर्च करने की Service Provide करता था। आज की वीडियो में हम hlookup function को सीखने वाले हैं, जो कि एक बड़े डेटाबेस में, एक बड़ी टेबल में रो वाइज डेटा को सर्च करने की Service Provide करता है। तो hlookup का मतलब क्या होता है? Horizontal lookup, जो कि हमें एक किसी टेबल से डेटा को रो वाइज सर्च करने की Service Provide करता है। यदि आपके पास एक बड़ा डेटाबेस है और आप बड़े डेटाबेस में से डेटा को किसी एक वैल्यू के आधार पर सर्च करना चाहते हैं, तो आप Vlookup या hlookup function का उपयोग कर सकते हैं। Vlookup आपको वर्टिकली मतलब कॉलम वाइज डेटा सर्च करके देता है, जबकि hlookup function हमें रो वाइज डेटा सर्च करके देता है। तो देखते हैं hlookup function होता क्या है। hlookup का फुल फॉर्म horizontal lookup होता है। जो hlookup function है उसका फुल फॉर्म होता है horizontal lookup. यह फंक्शन टेबल में किसी वैल्यू को रो वाइज सर्च करने की Service Provide करता है। यदि आपके पास एक बड़ी टेबल है, बड़ा डेटाबेस है और आप रो वाइज डेटा को सर्च करना चाहते हैं, तो आप यूज कर सकते हैं hlookup function का। लार्ज डेटा से किसी वैल्यू को फाइंड करने के लिए hlookup function का उपयोग किया जाता है। यदि आपके पास एक बड़ा डेटाबेस है, बड़ी टेबल है और उसमें से आप डेटा को सर्च करना चाहते हैं, तो आप hlookup function का उपयोग कर सकते हैं। यह रो वाइज डेटा को सर्च करता है। इस फंक्शन को यूज करने का सिंटैक्स क्या होता है? आपको इक्वल सिंबल के साथ hlookup function को टाइप करना है। इसमें पहला आर्ग्यूमेंट होता है लुकअप वैल्यू। लुकअप वैल्यू मतलब वह वैल्यू जिसके आधार पर डेटा को सर्च करना है। सेकंड आर्ग्यूमेंट होता है रेंज। रेंज मतलब टेबल एरे, जिस टेबल में, जिस रेंज में आप वैल्यू को सर्च करना चाहते हैं। थर्ड आर्ग्यूमेंट होता है रो नंबर। रो नंबर मतलब किस रो का डेटा आप सर्च कर रहे हैं। और लास्ट आर्ग्यूमेंट होता है ट्रू एंड फॉल्स। यदि आपको एग्जैक्ट मैच करना है तो हम फॉल्स टाइप करते हैं और अप्रोक्सीमेट मैच करना है तो हम ट्रू टाइप करते हैं। यहां पर हम जीरो या वन का उपयोग भी कर सकते हैं। तो hlookup function में टोटल चार आर्ग्यूमेंट, टोटल चार पैरामीटर दिए जाते हैं।
पहला पैरामीटर होता है लुकअप वैल्यू, जिस वैल्यू के आधार पर डेटा को सर्च करना है। सेकंड आर्ग्यूमेंट होता है रेंज, मतलब टेबल एरे, जिसमें हमें डेटा को सर्च करना है। थर्ड होता है रो नंबर, जिस रो का डेटा हम सर्च कर रहे हैं। और लास्ट होता है ट्रू एंड फॉल्स। यहां पर हमने hlookup function के सभी आर्ग्यूमेंट को एक्सप्लेन भी किया है। लुकअप वैल्यू का मतलब क्या होगा? वह वैल्यू जिसके आधार पर डेटा को सर्च करना है, वह वैल्यू जिसके आधार पर आप डेटा को सर्च करना चाहते हैं। सेकंड आर्ग्यूमेंट होता है रेंज, रेंज मतलब टेबल रेंज जिसमें डेटा को सर्च करना है। थर्ड आर्ग्यूमेंट होता है रो नंबर, वह रो नंबर जिसकी वैल्यू को सर्च करना है। आप किस रो की वैल्यू को सर्च करना चाहते हैं वह रो नंबर हमें देना होगा। और लास्ट आर्गुमेंट होता है ट्रू या फॉल्स। एग्जैक्ट मैच करने के लिए फॉल्स और अप्रोक्सीमेट मैच करने के लिए ट्रू का उपयोग किया जाता है। तो hlookup function और Vlookup function लगभग एक समान होते हैं। Vlookup function भी चार आर्ग्यूमेंट लेता है, hlookup function भी चार आर्ग्यूमेंट लेता है, लेकिन Vlookup function column wise data को सर्च करता है, जबकि HLOOKUP function row wise data को सर्च करता है। तो अभी हमने hlookup function का इंट्रोडक्शन समझा, hlookup function का सिंटैक्स देखा, hlookup function के सिंटैक्स के पैरामीटर को समझा। अब हम चलते हैं excel की वर्कशीट पर और hlookup function को एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझते हैं। तो अब हम excel की वर्कशीट में आ गए हैं। यहां पर हमने कुछ स्टूडेंट का डेटाबेस तैयार किया है। स्टूडेंट के डेटाबेस में स्टूडेंट का रोल नंबर है, स्टूडेंट का नाम है, कैटेगरी है, क्लास है, सिटी है और मार्क्स है। यह डेटाबेस हम वर्टिकली भी तैयार कर सकते हैं। यदि वर्टिकली तैयार करते और फाइंड करते तो हम Vlookup का यूज करते, लेकिन आज हमने डेटाबेस को हॉरिजेंटली बनाया है। हॉरिजेंटली बनाया है मतलब हमारी जो हेडिंग है वह हमने रो वाइज टाइप करी है हेडिंग। यदि हम यह हेडिंग कॉलम वाइज टाइप करते और डेटा को सर्च करते तो Vlookup function का यूज करना होता, लेकिन आज हमने डेटाबेस को हॉरिजेंटली तैयार किया है, मतलब हमारा डेटा रो वाइज बनाया गया है। हमारे डेटाबेस में जो हेडिंग है वह हमने रो वाइज यूज करी है, क्योंकि आज हम hlookup function का उपयोग करने वाले हैं। तो यहाँ पर पहली रो है हमारी रोल नंबर की, सेकंड रो है नेम की, थर्ड रो है कैटेगरी की, क्लास, सिटी और मार्क्स। अब हम रोल नंबर के आधार पर, रोल नंबर के आधार पर स्टूडेंट के मार्क्स को फाइंड करना चाहते हैं, तो इसके लिए हम hlookup function का यूज कर सकते हैं। ध्यान रखें, आप जो भी डेटा सर्च करना चाहते हैं, जिस वैल्यू के आधार पर सर्च करना चाहते हैं, वह आपके टेबल की फर्स्ट रो होनी चाहिए। जैसे मैं रोल नंबर के आधार पर डेटा सर्च करने वाला हूं तो रोल नंबर मेरी टेबल की फर्स्ट रो है।
इसी प्रकार से जब Vlookup function को यूज करते हैं तो आप जिस वैल्यू के आधार पर डेटा सर्च करते हैं वह वैल्यू आपके फर्स्ट कॉलम में होनी चाहिए। इसी प्रकार से hlookup function में आप जिस वैल्यू के आधार पर डेटा सर्च कर रहे हैं वह वैल्यू आपकी फर्स्ट रो में होनी चाहिए। तो फॉर एग्जाम्पल मुझे यहां पर रोल नंबर 1002 वाले स्टूडेंट के मार्क्स को फाइंड करना है, तो मैंने रोल नंबर टाइप कर दिया 1002। अब हमें यहां पर स्टूडेंट के मार्क्स को फाइंड करना है, तो हम इक्वल सिंबल को टाइप करेंगे और फंक्शन लगाते हैं H lookup. H lookup function का जैसे ही हम ब्रैकेट ओपन करते हैं तो हमसे यहां पर आर्ग्यूमेंट मांगे जाते हैं, पैरामीटर मांगे जाते हैं। पहला पैरामीटर हमें क्या देना है, लुकअप वैल्यू। तो लुकअप वैल्यू मतलब आप किस वैल्यू के आधार पर डेटा को सर्च करना चाहते हैं। तो हमारा जो रोल नंबर है वो यहां रखा हुआ है, किस सेल में रखा है, एफ फोर्टीन नंबर के सेल में। तो हमने सेल का एड्रेस दे दिया, कामा लगाते हैं। इसके बाद हमसे सेकंड आर्ग्यूमेंट मांगा जाता है टेबल एरे। टेबल एरे मतलब आप किस टेबल में किस रेंज में डेटा को सर्च करना चाहते हैं। तो हमने यहां पर अपनी कंप्लीट टेबल का एरिया, कंप्लीट टेबल की रेंज को सिलेक्ट कर दिया। हमारी टेबल ई फोर सेल से लेकर ओ नाइन सेल तक बनी हुई है, तो हमने टेबल एरे दे दिया। थर्ड आर्ग्यूमेंट हमसे मांगा जाता है रो इंडेक्स नंबर, आप किस रो नंबर का डेटा सर्च करना चाहते हैं। तो हमारी टेबल में टोटल छह रो हैं, सिक्स रो हैं। पहली रो है रोल नंबर की, दूसरी रो है नेम की, तीसरी रो है कैटेगरी की, चौथी रो है क्लास की, पांचवी रो है सिटी की और लास्ट छठवीं रो है मार्क्स की। तो हमें मार्क्स को फाइंड करना है, तो हम रो नंबर क्या देंगे यहां पर, सिक्स। यदि हमें सिटी को फाइंड करना होता तो हम रो नंबर देते फाइव, यदि क्लास को फाइंड करना होता तो हम रो नंबर देते फोर। तो आपकी टेबल में जितनी भी रो हैं, आप जिस रो नंबर का डेटा सर्च करना चाहते हैं वो रो नंबर यहां पर दे सकते हैं। इसके बाद आपको ट्रू या फॉल्स को टाइप करना है, तो हम एग्जैक्ट मैच करना चाहते हैं, इसलिए हम क्या टाइप करेंगे यहां पर, फॉल्स। हमने चारों आर्गुमेंट को पास कर दिया है। अब हम ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एंटर की को प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं जो हमारा रोल नंबर 1002 वाला स्टूडेंट है उसको कितने मार्क्स मिले हैं, 40 मार्क्स मिले हैं। तो hlookup function ने हॉरिजेंटली डेटा को सर्च किया, हॉरिजॉन्टली रो वाइज, और हमें स्टूडेंट के मार्क्स फाइंड करके दे दिए। आप इस hlookup function का सिंटैक्स फिर से देख सकते हैं। सबसे पहले हमने लुकअप वैल्यू दी, लुकअप वैल्यू हमारी कहां रखी हुई है, एफ फोर्टीन सेल में। फिर हमने टेबल एरे पास किया, आपका टेबल जितने एरिया में बना है वह रेंज दे दीजिए। आप किस रो की वैल्यू फाइंड करना चाहते हैं वह रो नंबर दे दीजिए, और एग्जैक्ट मैच करना तो फॉल्स, अप्रोक्सीमेट मैच करना तो ट्रू को टाइप करें। हमने एक स्टूडेंट के रोल नंबर यदि hlookup से फाइंड कर लिए, अब यदि हम यहां पर किसी दूसरे स्टूडेंट का रोल नंबर फाइंड करते हैं तो hlookup function हमें ऑटोमेटिक उस स्टूडेंट के मार्क्स फाइंड करके देगा।
आप जिस स्टूडेंट के मार्क्स फाइंड करना चाहते हैं उसका रोल नंबर यहां पर टाइप करें, आपको HLOOKUP function उस स्टूडेंट के मार्क्स फाइंड करके देगा। अभी हमने कॉलम नंबर सिक्स मतलब मार्क्स को फाइंड किया था। यदि हम अपने फंक्शन में चेंजेस कर देते हैं, हम यहां पर रो नंबर सिक्स की जगह दे देते हैं फाइव। फाइव मतलब अब हमारी टेबल में जो फिफ्थ नंबर की रो है वह तो सिटी की है, क्योंकि रो नंबर वन है रोल नंबर, रो नंबर टू है नेम, थ्री नंबर पर है कैटेगरी, फोर्थ नंबर पर है क्लास और फिफ्थ नंबर पर क्या है, सिटी है। तो हमने रोल नंबर एक हज़ार आठ वाले स्टूडेंट की सिटी को फाइंड किया है। सिटी क्या है इसकी, रीवा है। इसी प्रकार से आप किसी भी स्टूडेंट का यदि रोल नंबर आप पास करेंगे तो आपको उस स्टूडेंट की सिटी फाइंड करके दी जाएगी। यह होता है HLOOKUP function, जो कि हमें हॉरिजेंटली डेटा को फाइंड करने की Service Provide करता है। ध्यान रखें, आप जिस वैल्यू के आधार पर डेटा सर्च करना चाहते हैं वह वैल्यू आपकी टेबल में फर्स्ट रो में होनी चाहिए। तो आज हमने HLOOKUP function को समझा। आप इस फंक्शन को प्रैक्टिकली यूज करके देखें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।